Hello friends, good morning. Let's learn channel में आपका स्वागत है। बने रहिए हमारे साथ और जो लोग Subscribe नहीं किए वो चैनल को Subscribe कर लें और बेल बटन को भी दबा दें ताकि आने वाले video की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए आज का टॉपिक शुरू करते हैं।
सबसे पहले देख लेते हैं भोजन के विभिन्न पोषक तत्व कौन-कौन से होते हैं और उनके शरीर में क्या कार्य होते हैं। पहला है प्रोटीन। प्रोटीन शरीर की वृद्धि और विकास के लिए आवश्यक होता है। जिस तरह हमारा शरीर छोटे से धीरे-धीरे बड़ा होता जाता है तो इसके लिए प्रोटीन की हमें आवश्यकता होती है। ये दो प्रकार का होता है। जंतुजन्य प्रोटीन जो हमें किसी और जानवर से प्राप्त होता है उसे हम जंतुजन्य प्रोटीन कहते हैं, जैसे दूध, मीट आदि, ये जो हमें विभिन्न जानवरों से प्राप्त होते हैं। और साथ ही वनस्पति जन्य प्रोटीन जो विभिन्न वनस्पतियों के माध्यम से प्रोडक्ट्स बनाए जाते हैं जिनसे हमें प्रोटीन प्राप्त होता है, तो ये जंतुजन्य और वनस्पति जन्य होता है। दूसरा है कार्बोस या कार्बोहाइड्रेट। यह शरीर को शक्ति तथा गर्मी प्रदान करता है। याद रखें, कार्बोहाइड्रेट से शक्ति और गर्मी मिलती है। ये भी दो प्रकार के होते हैं, मांड अथवा स्टार्च से प्राप्त कार्बोहाइड्रेट एवं शर्करा से प्राप्त कार्बोहाइड्रेट। तीसरा है वसा। यह भी शरीर को गर्मी एवं ऊर्जा और साथ ही मांसपेशियों को दुरुस्त करता है, अन्य पोषक तत्वों को अवशोषित करता है। यह दो प्रकार से प्राप्त होता है। वसा भी हमें जंतुजन्य यानी जंतुओं से प्राप्त हो सकता है अन्य, या वनस्पतियों के माध्यम से भी प्राप्त हो सकता है। जिसके बाद खनिज लवण, जल, विटामिन व रेशे आदि, ये विभिन्न रोगों से शरीर की रक्षा करते हैं एवं पाचन क्रिया को सुचारू रूप से चलाते हैं। शरीर का तापक्रम स्थिर बनाए रखते हैं। इनमें शामिल होते हैं फास्फोरस, लोहा, कैल्शियम, सोडियम, कई प्रकार के विटामिन्स, ये सभी खनिज लवण, रेशे आदि के अंतर्गत आते हैं। अब देखें इन विभिन्न पोषक तत्वों की कमी से कौन-कौन से रोग शरीर में हो जाते हैं। हम प्रमुख रोगों को यहाँ पर देखेंगे। प्रोटीन की कमी से शारीरिक वृद्धि में कमी आ जाती है, क्वाशियरकर नामक रोग हो जाता है, इसे भी याद रखें, और आवश्यक शक्ति प्राप्त नहीं हो पाती है। जिसके बाद कार्बोहाइड्रेट की कमी से शारीरिक श्रम करने हेतु गर्मी तथा शक्ति में कमी आ जाती है। शरीर के तापक्रम को स्थिर बनाए रखने में शिथिलता आ जाती है और पाचन क्रिया ठीक से कार्य नहीं करती है। जिसके बाद वसा की कमी से शरीर की सुडौलता में कमी आ जाती है एवं स्वास्थ्य तथा शक्ति का ह्रास होता है। जिसके बाद खनिज लवण, इनकी कमी से हड्डियों एवं दांतों को उचित पोषण नहीं मिल पाता। रक्त में हीमोग्लोबिन की कमी आ जाती है, घेंगा आदि प्रकार के रोग हो सकते हैं। विटामिन्स बहुत सारे होते हैं, अलग-अलग विटामिन्स, इनकी कमी से क्या रोग हो सकते हैं इनको देखते हैं। विटामिन ए की कमी से रतौंधी रोग होता है जिसमें व्यक्ति को ठीक से दिखाई नहीं देता है। विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी, पेलाग्रा, हृदय रोग, भूख ना लगना, शारीरिक कमजोरी, आलस्य आदि प्रकार की समस्याएं आ जाती हैं। विटामिन सी की कमी से स्कर्वी, मस्तिष्क की कमजोरी, मसूड़े फूलना, विभिन्न प्रकार के रोग हो जाते हैं। विटामिन डी की कमी से बच्चों में सूखा रोग जिसे रिकेट्स कहते हैं हो जाता है और स्त्रियों में मृदुलाग्नि रोग हो जाता है। विटामिन ई की कमी से पुरुषों में संतान उत्पत्ति में कमी आ जाती है।
स्त्रियों में बांझपन हो सकता है तथा गर्भपात की आशंका हो जाती है। विटामिन के की कमी से रक्त का थक्का नहीं जमता। जब भी आपको कोई चोट लगती है तो लगातार खून बहता ही रहता है। गर्भिणी एवं प्रसूताओं में शारीरिक दुर्बलता आ सकती है और जल जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण होता है, इसे अगर व्यक्ति ठीक प्रकार से नहीं ले पाता है तो इसकी कमी से शरीर में विषाक्तता होने का भय बना रहता है। पाचन में कमी आती है, भूख में कमी हो जाती है और शरीर दुर्बल हो जाता है। तो जल के तो बहुत सारे फायदे होते हैं, इसकी कमी से नुकसान भी बहुत सारे हो सकते हैं। अब देखते हैं इन विभिन्न पोषक तत्वों को हम कहाँ से प्राप्त करते हैं, इनके स्रोत कौन-कौन से भोजन में क्या पाया जाता है। तो प्रोटीन की प्राप्ति के लिए गेहूं, जौ, चना, अरहर, विभिन्न प्रकार की दालों में तो प्रोटीन होता ही है। चावल, हरे धान और दूध, अंडा, मांस, इन तीनों में भी तो प्रोटीन के लिए ये विशेष आहार है। फिर कार्बोहाइड्रेट प्राप्त करने के लिए आलू, गेहूं, चावल, शकरकंद, गन्ने का रस, मीठा जल, अंगूर, खजूर आदि, तो जो भी कंदमूल आदि प्रकार के फल होते हैं इनमें भी कार्बोहाइड्रेट प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। जिसके बाद वसा प्राप्त करने के लिए मक्खन, घी, वनस्पति तेल, सरसों तिल, नारियल, सूखे मेवे, अखरोट तथा मूंगफली, तो जिनमें भी तेलीय तत्व पाए जाते हैं उनमें वसा आपको प्राप्त हो सकता है। खनिज लवण के लिए दूध, अंडा, हरी पत्तियों वाली सब्जियां, नमक, गाजर, गोभी, केला, लहसुन और भी कई प्रकार के तत्व खनिज लवण प्रदान करते हैं। यहाँ पर आप देखें कि दूध तो लगभग सभी में आ जाता है क्योंकि दूध एक सर्वाहार है, इसमें सभी प्रकार के पोषक तत्व प्राप्त हो जाते हैं। अब देखें विभिन्न प्रकार के विटामिन किससे हमें प्राप्त हो सकते हैं। विटामिन ए दूध, अंडे की जर्दी, मछली, गाजर, आम, पपीता आदि से प्राप्त होता है। विटामिन बी खमीर, गेहूं, जौ, चावल, दालें, मेवे, दूध, दही, अंडा, मांस आदि से प्राप्त हो सकता है। विटामिन सी संतरा, नींबू, टमाटर, अंगूर, आंवला, हरी सब्जियों एवं अंकुरित दालों आदि में पाया जाता है। लगभग खट्टे फलों में विटामिन सी प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। विटामिन डी दूध, मक्खन, अंडा, मछली के तेल, सूर्य की किरणों आदि में पाया जाता है। फिर देखें विटामिन ई, ये भी दूध, मक्खन, कौंस, अनाज के दानों के तेल आदि में पाया जाता है। विटामिन के गोभी, करमकल्ला, आलू, टमाटर, दूध, मक्खन, अंडे, पालक आदि सब्जियों में पाया जाता है। सो फ्रेंड्स, पर्यावरण एवं अध्ययन के ऑफिशियल syllabus के अंतर्गत भोजन एवं पोषण का यह टॉपिक यहाँ पर समाप्त होता है। अब इसके।